नमस्कार, मैं हूं दीपक कुमार रथ और Uday India डिजिटल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आप सबको आनंद होगा कि अभी शाम का समय है, आप देख रहे होंगे कि अंधेरा छाया हुआ है और हम लोग आज paradeep port के जो नेहरू बंगला है और मेरे पीछे का एरिया बिल्कुल डीप सी है और यहाँ पर मेरे पीछे जहाज़ भी खड़े हैं, बहुत बड़े बड़े जहाज़ खड़े हैं और ये बेसिकली वेटिंग एरिया है। जब paradeep port से ग्रीन सिग्नल मिलता है तो यही एरिया से port तक बड़े बड़े जहाज़ जाते हैं। और हम paradeep शहर, सी बीच और नेहरू बंगला जब हम घूम रहे थे, मेरे साथ एक भाई मिले, यही paradeep के आसपास का भूतमुंडे इनका घर है। और मैंने देखा, बड़ा इंटरेस्टिंग लगा, इनके हाथ में ये जो फिशिंग रॉड है और इसमें से मछली पकड़ते हैं। और मेरा इंटरेस्ट तब बढ़ गया जब मैंने देखा कि इन्होंने जो है बड़ा बड़ा मछली पकड़ने के लिए छोटे छोटे प्लास्टिक की मछली जो है धागा में इसमें से दूर फेंक देते हैं और ये कहते हैं कि भिट्टी मछली जो है, भिट्टी फिश जो होता है वो इसके ज़रिए में करते हैं। लेकिन आज जानेंगे भाई से कि आ, कौन सा मछली यहाँ मिलता है और क्या क्या किस तरह से मछली मिलता है, इनसे इनको कितने फ़ायदा होता है। आ, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम बापी है,
हाँ, कहाँ घर कहाँ है?
घर भूतमुंडी का paradeep.
अच्छा, हम तो देखा अभी कहीं देर से आप यहाँ पर समुद्र में मछली मार रहे थे, ये फिशिंग रॉड है आपकी। तो आपका क्या एक्सपीरियंस क्या है, कैसे मतलब शौक से यहाँ मछली पकड़ने आए हैं या या आपका एक्सपीरियंस है या हॉबी है, क्या है?
ये हॉबी है, से मजा से प्यार से पकाया
प्यार से पकड़ते हैं।
पकड़ते हैं।
तो एक दिन में कितना घंटा आप इसमें फिशिंग में देते हैं टाइम?
इसमें घंटे डेढ़ घंटा भीतर।
एक डेढ़ घंटा वो टाइम देते हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग कोई मेमोरी आपको होगा जब आप मछली पकड़ रहे होंगे कि क्योंकि ये तो कोई गारंटी है नहीं कि मछली, हाँ आप हंटर है तो क्या आपको कैसा लगता है जब कोई मिलता नहीं है?
हम्म है नहीं है नहीं गारंटी है नहीं, हंड्रेड है। जो ही मिलता नहीं तो जो हमारे में देखेगा तो हमारे में लॉयल में नहीं है खाने के लिए, वो और जो कुछ खाना खाई देंगे, इसलिए मछली खाना खाने के लिए इसलिए काम करना है।
हम्म हम्म आपने अभी बड़ा अच्छा बोल रहे थे हमारा रिपोर्टर को कि आ, क्या शिकारी,
शिकारी नले भिखारी,
अच्छा शिकारी नहीं तो भिखारी।
भिखारी
बताइए दर्शक लोग, वो कहते हैं कि मैं इधर शिकारी हूँ नहीं तो मैं भिखारी हूँ, किस्मत में हो तो इनको मिल जाएगा, ना हो तो ना मिलेगा।
भिखारी हूँ ना मिलेगा।
तो किस दिन आपने बड़ा अच्छा मकड़ी बड़ा सा मछली पकड़ा है, और जब वो थोड़ा बताइए कैमरा को।
बड़ा मछली तो नहीं होता है, इसलिए तो आता हूँ जाता हूँ। पाँच किलो छः किलो भले एक तो व्यक्ति होता है,
मतलब एक किलो छः, मतलब एक मछली छः किलो।
छः छः किलो पाँच किलो होगा।
हाँ हाँ, तो उस दिन आपको कैसा लगता है वो छः किलो?
बहुत खुशी लगता है, माछ पकड़ने के लिए नल्ले वाले सब बहुत अच्छा लगेगा।
तो वो जो छः किलो मकड़ी मछली जो आपने पकड़ा, आपने बेचने लिए या घर खाने के लिए लिए?
खाने के लिए लिए
घर के लिए, अपना घर का खाने के लिए।
घर के खाने के लिए।
ओके, तो ये जो फिशिंग रॉड है ये कितने का आपने खरीदा है? ये
खरीदा है तो <laughs> पाँच सौ हज़ार दो हज़ार वही तो
अलग अलग पैसा में मिलता है। और कहाँ कहाँ पकड़ते हैं आप? सिर्फ इसी जगह पे और कहाँ पकड़ते हैं? जब महानदी है,
वो महानदी में जो पत्थर बंध है ना, वो जो ये वो जगह में थुपी पकाएगा।
हाँ, हाँ
अभी सब साथ था, उधर था, अभी बहुत मछली आदमी था।
हाँ, आज आपको कुछ सफलता मिली है?
मिलता कि नहीं मिलता है मैं तो पता नहीं है।
नहीं, आज कोई आपने शिकारी बनी है कि आज भिखारी बनी है?
आज बनेगा तो शिकारी बनेगा तो आया था ना, इसलिए कुआ कौन होगा तो ये जो पानी का समाचार तो वही है ना, नहरा बड़ा बड़ा नहरा आता है, जो ढेऊ आता है ना, वो ढेऊ, हाँ लहर लहर आता है, तो इसलिए तो थुप नहीं अंदर जाता है ना, दूर से नहीं जाता है, बहुत पवन होता है, इसलिए मछली नहीं आता है, इसलिए टाइम नहीं देगा तो कोई फायदा नहीं।
हाँ, बन नहीं पाया आज। नोड़ा, हाँ हाँ हाँ, लहर लहर लहर, हाँ हाँ, हम्म हम्म। अच्छा, हवा होता है तो मछली भी नहीं आता है। वो जहाँ पर आपने बोला कि समुद्र, महानदी जहाँ समुद्र में मिलता है, मुहान है, मुहान के पास कौन कौन सा मछली मिलता है?
मिलता है मुहान है, मुहान का मछली जो खोंगा मिलता है और डेमा मिलता है, जो भौर जाला फिगा है ना, हम्म इस इसमें वो मच्छर नहीं होता है।
वो तो नेट फेंकते हैं, लेकिन इसमें भी वहाँ पर, इसमें सिर्फ फिशिंग रॉड, सिर्फ यहाँ पर फिशिंग रॉड से ही पकड़ते हैं।
वहाँ से फिर तो वो मच्छर होता है।
वैसे आपका मतलब जीविका क्या है, ऐसे क्या काम क्या है आपका?
मेरा तो काम है, तो मेरा गाड़ी था, मैं गाड़ी बुझा बुझी करता है, इसलिए तो थोड़ा टाइम मिलता है तो इधर
ये paradeep जो port है इसके आसपास के बहुत गांव है और यहाँ के लोग जो है मछली पर ही, क्योंकि वो समुंदर के अंदर जाते हैं, मछली पकड़ते हैं। आपके गांव से कितने लोग इसी पे ही डिपेंड करते हैं समुंदर पे?
नहीं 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 नहीं, आप मेरा गांव में इधर नहीं आता है, दूसरा गांव में जाता है, जो फिशिंग करना है डोंगिया डोंगी में, हाँ हाँ नहीं बोट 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 ले जाता है, और छोटा डोंगी ले जाएंगे, वही वही लोग सब मछली पकड़ कर परिवार पोसा है।
नहीं, अच्छा, बोट लेके जो जाते हैं, बोट ले। अच्छा, आपको पता है अभी उड़ीसा में सरकार भी चेंज हो गया है?
हाँ, सरकार चेंज होता है।
हाँ, क्यों, क्या बात है?
हाँ
पच्चीस साल से नवीन सरकार था, आप तो एक आम आदमी हो, इंसान हो, आ, आपको क्या लगता है ये नवीन बाबू क्यों चला गया?
हाँ,
क्या बात है, क्या गलती किया था नवीन बाबू?
नवीन बाबू गलती होता है तो बोला था जो पांडियान में साथ था, इसलिए लोग बहुत लोग बोला था जो हमारा देश में पांडियान क्यों आसी हमारा सरकार साथ मिला, मिलाता है, वही लोग थोड़ा थोड़ा नहीं समझा है तो बोलेगा ना, हाँ बोला तो नवीन सरकार जो करता है तो अच्छा करता है,
हाँ हाँ, हम्म हम्म पांडियन तो अच्छा काम करता था, लोग तकलीफ है, लोग नाराज है, पांडियन से नाराज है,
हाँ, पांडियन का, का पांडियन का काम नहीं है, सब आदमी लोग को बात समझे बुझेगा ना, बुझ नहीं बुझता है सब आदमी।
अब नहीं बुझता था।
हाँ बुझेगा तो क्या करेंगे?
हाँ हाँ हाँ। अभी जो सरकार बीजेपी का बना,
और वो भी ठीक है।
ठीक है, क्या कर क्या करे क्या अभी बीजेपी सरकार तीन चार महीना हो गया, क्या किया?
हाँ ठीक है। विजय सर चा, चार महीना होगा तो करेगा कि नहीं करेगा देखेगा ना पाँच साल का।
तो जो सुभद्रा योजना कुछ आया है यहाँ पर, पता है?
नहीं नहीं नहीं, सुभद्रा योजना आया थोड़ा थोड़ा आता नहीं, इसलिए दिक्कत को तो है, देगा तो सब आदमी देगा, तो नहीं देगा तो बंद कर देगा ना, वो तो देगा ना, आगे पीछे में देगा।
क्यों, क्या दिक्कत है? तो सर महिलाओं को पचास हजार पाँच साल में कह रहे हैं, सब बीजेपी सरकार दे रहा है हर साल दस हजार रुपया। खुश है इस बात की आप?
<laughs> खुश होता है तो क्या है, तो रेट नहीं, रेट रेट बढ़ाता है ना, तो जो भाव रेट बढ़ाता है, जो जितना
आपका आपका बीबी को या घर में कितना? अच्छा अच्छा अच्छा, सामान का रेट बढ़ जाता है, सब्जी तेल राशन का रेट बढ़ रहा है, लेकिन वो भी थोड़ा तो मदद होता होगा एक महिला के लिए।
बढ़ता है ना तेल सब बढ़ रहा है। हाँ आता है तो
साल को दस हजार महीना कम से कम सात सौ आठ सौ रुपया रेशन पानी तेल मसाला तो मिली।
वो तो खुशी होता है, वो दोस, दूसरा का चीज़ में ले जाएंगे तो ज़्यादा कोई फर्क नहीं है, ये पाँच दस हज़ार आएगा तो बहुत आनंद खुशी होता है।
हम्म हम्म। हाँ
हाँ वो तो होता है ना, पाँच हज़ार मेरा आएगा बहुत खुशी होता है।
हाँ हाँ हाँ। तो आप तो इतना बुजुर्ग नहीं है, युवा है एक तरह से। कितने बच्चे हैं आपके?
बच्चा नहीं, हाँ शादी क्या था
नहीं, शादी नहीं किया? हाँ हाँ। क्या उम्र है आपका?
आ, मेरा हुआ तो पैंतीस चालीस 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 हुआ, चालीस पैंतालीस पैंतालीस
पैंतीस साल तो युवा ही हो गए, युवा हो गए, चालीस है तो। हाँ अच्छा अच्छा। ये बताओ, आपको क्या लगता है गांव के लोग, आपको क्या लगता है नवीन बाबू अच्छा थे या ये बीजेपी जो आया मोदी का वो अच्छा है? कौन है मोदी अच्छा है? मोदी को नाम सुना?
हम सुना है
कौन है, क्या पूरा नाम है?
मोदी सरकार,
नहीं, मोदी का पूरा नाम पता है? कौन है प्रधानमंत्री, कौन है?
मोदी, नरेंद्र मोदी,
नरेंद्र मोदी। तो वो वो अच्छा है कि नवीन बाबू अच्छा थे?
नरेंद्र मोदी अच्छा है।
अच्छा है। क्या किया नरेंद्र मोदी ने?
नरेंद्र लगता है नरेंद्र मोदी बहुत देशों साथ में मिलाता है, जितना देश है इतना देश साथ में बात होता है।
आपको जो लगता है वो। हाँ हाँ। अच्छा, आपको भी पता है कि नरेंद्र मोदी अलग अलग देश जाता है और दोस्ती बनाता है, पता है?
हाँ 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 पता है। हेले हम जाएगा नहीं ना मर्द साथ में, हम देखा करेगा देखा करेगा नहीं ना, इसलिए बोला था जो कुछ जानता है जो नरेंद्र मोदी इतना देश में हाथ मिला कर सब बात बोला है।
हाँ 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 हाँ। इतना ही क्या है, हम, हम लोग तो गरीब है, आम इंसान है, हमारे लिए कुछ कर किया है नरेंद्र मोदी ने?
नहीं क्या था, है मेहनत करे चलेगा तो सब ठीक है, ठीक है।
नहीं। ठीक है। आप देखो, एक उड़ीसा का चालीस साल का युवा है और शौक से मछली पकड़ते हैं, और ये कोई पार्टी का नहीं पता है हमको, कुछ नहीं है, एक आम इंसान है, गांव में रहने वाला इंसान है, लेकिन उन्होंने भी कहता है कि उड़ीसा में नवीन बाबू का सरकार में कोई आम आदमी का बात सुना नहीं, युवा का बात सुना नहीं, लोग दुखी हो गए थे। और नरेंद्र मोदी अलग अलग देश जाते हैं और देश की वहाँ के नेताओं से परिचय करते हैं, भारत की सम्मान बढ़ाते हैं और इसलिए इनको नरेंद्र मोदी अच्छा है, अच्छा लगता है।
अच्छा है,
तो इससे इस बात की प्रमाण होता है कि एक देश की प्रधानमंत्री एक ग्रास रूट की, एक गांव की व्यक्ति के साथ कैसे जुड़ा हुआ है और ये कैसे भाई मेरे बापी भाई दिल से कह रहे हैं कि नहीं हम मोदी अच्छा है। तो इस बात की गवाह है ना, हम ऐसी रूम में रहने वाला जितने बड़े बड़े लोग हैं, बड़े गाड़ी चलाते हैं, उनकी बात नहीं सुनते हैं। हम paradeep की नेहरू बंगला में समुंदर के सामने ऐसे ही एक व्यक्ति जिसको हम भी नहीं जानते हैं उनको पूछा, लेकिन वो मछली पकड़ने आए थे, लेकिन उनका भी कहना है कि हम मोदी से खुश हैं। और ये इसी बात की प्रमाण है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो काम काज है, जो पॉलिसी है, वो कहीं ना कहीं ज़मीन तक छू रहा है और आम इंसान की दिल को छू रहा है और आम जनता भारत की नरेंद्र मोदी से
अच्छा है,
नरेंद्र मोदी को प्यार करते हैं।
प्यार करते हैं।
ये कितना खुशी की बात है। हम आशा करते हैं हमारे दर्शकों को ये एक मौका था, हमने सोचा कि उड़ीसा की एक तटवर्ती इलाका है paradeep port के पास है, फाउंडेशन डे अभी कार्तिक पूर्णिमा पंद्रह तारीख को है, यहाँ पर मुख्यमंत्री मोहन माझी आने वाले हैं पंद्रह तारीख को। लेकिन उसी paradeep की एक आम जनता कैसे मोदी के प्रति उन how he is attracted towards Modi, ये इसी बात की गवाह है। paradeep से Uday India के लिए दीपक रथ।
और गोटा मोदी सरकार और गोटा एक कथा कहूँ कौन ने जो कुछ होगा, जो गड़िया सब नई जो रहता है इसलिए सफा करने के लिए अच्छा लोगों को देता नहीं, जो देता है तो इसलिए खाई जाता है पैसा।
एक और बोलना चाहते हैं, बोलना चाहते हो आप? हाँ, तालाब तालाब, हाँ हाँ हम्म हम्म।
इसको साफ करने के लिए, काम करने के लिए बहुत आदमी खड़ा करेंगे, वो काम को देखेंगे, क्लियर करने चाहिए। ये जो नाला नर्दमा होता है इसलिए सब जो डिब्बा फिबा नहीं डालता है।
अच्छा, इनका ये कहना है जो नदी में जो पोल्यूशन होता है, प्लास्टिक या जो गार्बेज वगैरह नदी में आता है वो समुद्र में जाता है और सरकार की तरफ से जो प्रयास किया जाता है वो ठीक से नहीं हो रहा है और सरकार को इसके प्रति ध्यान देना चाहिए।
हम्म हम्म नहीं हाँ
बापी भाई, ये तो बड़ा बढ़िया बात आपने बताया और ये संज्ञान में लेना चाहिए सरकार को कि जो रिवर क्लीनिंग होता है एक बहुत बड़ी मुद्दा है, क्योंकि पोल्यूशन बहुत बड़ी, वाटर पोल्यूशन एक भारत ही नहीं पूरा विश्व में एक बहुत बड़ी मुद्दा है।
मुद्दा
और ये गांव में रहने वाला व्यक्ति भी आज ये चिंता कर रहा है कि सरकार जो इतना पैसा खर्चा कराया कर रहा है नदियों को साफ करने के लिए, वो काम ठीक से होना चाहिए, सरकारी पैसा ठीक से उपयोग होना चाहिए, ऐसे भाई का कहना है।
है ठीक काम ठीक है।
तो
सरकार पैसा जो व्यक्ति ठिया हेबे, सत व्यक्ति ठिया हेबे, सत पैसा सत ଠିଆ ହେବେ, ସତ କଥା କହିବେ, ସତ କହିବେ।
सरकार का पैसा ठीक से खर्चा होना चाहिए, या ऐसा ही इनका कहना है। तो आज के लिए इतना। paradeep से दीपक रथ, हम फिर से बात करेंगे आपको और अलग अलग स्टोरी हम आपको लेकर आएंगे आपके पास। ज़मीन से ही आम जनता से बात करेंगे और आम लोगों से बात करेंगे और अलग अलग विषयों पर बात करेंगे, देश से जुड़े हुए विषयों पर बात करेंगे। भारत माता की जय।